नमस्कार बच्चों, मैं हूं अमित आर्या और बच्चों आज हम लोग R S Aggarwal maths class 11th का सॉल्व कर रहे हैं Chapter 12 Geometrical Progression GP। ठीक है, इसका हम लोग Exercise 12A सॉल्व करने वाले हैं। ठीक है बच्चों, 12A सॉल्व करने वाले हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं। देखो, find the sixth and nth term of a GP. GP का सिक्स्थ और एन टर्म अपने को निकालना है। तो सबसे पहले जान लो nth term of a GP क्या होता है, है ना। Nth term of GP, nth term of GP. तो हम लोग पहले समझ लेते हैं कि nth टर्म GP का क्या होता है। जैसे GP होता है ना, GP में क्या होता है, GP का क्या होता है, स्ट्रक्चर जो होता है वो होता है ऐसा, ए अगला क्या हो जाएगा टर्म ए आर, मतलब पिछले वाले में आर से मल्टीप्लाई करो अगला आ जाएगा, फिर ए आर में आर से मल्टीप्लाई करो तो ए आर स्क्वायर आ जाएगा, फिर आर से मल्टीप्लाई करो ए आर क्यूब आ जाएगा, फिर आर से मल्टीप्लाई करो ए आर फोर आ जाएगा। तो ये GP है, है ना। कि GP में क्या होता है, पिछले वाले टर्म में आर से मल्टीप्लाई, आर क्या होता है, आर जो है कॉमन रेशियो होता है, कॉमन रेशियो को आर बोलते हैं, ठीक है। और ए क्या होता है हमारा फर्स्ट टर्म होता है, फर्स्ट टर्म जो होता है, फर्स्ट टर्म जो होता है वो होता है हमारा ए। तो ए फर्स्ट टर्म होता है और आर क्या होता है हमारा कॉमन रेशियो होता है, ठीक है। तो nth टर्म की अगर बात करें तो देखो यहाँ पर फर्स्ट टर्म टी वन तो क्या हो गया हमारा ए हो गया, टी टू जो हमारा हो गया वो क्या हो गया ए आर हो गया, टी थ्री जो हमारा हो गया ए आर स्क्वायर हो गया, टी फोर जो हमारा हो गया ए आर क्यूब हो गया, और ऐसे ही ये चलता जाएगा। और टी एन जो हमारा होगा, जो nth टर्म है, तुम क्या देखोगे तो वन है तो आर का पावर जीरो है, टू है तो आर का पावर वन है, थ्री है तो आर का पावर टू है, फोर है तो आर का पावर थ्री है। मतलब जो भी टर्म होता है आर का पावर उससे एक कम होता है। तो टी एन है तो ये क्या हो जाएगा ए आर का power n minus one, T N है तो ए आर का पावर क्या हो जाएगा एन माइनस वन हो जाएगा, ठीक है बच्चों। टी एन है तो ए आर का पावर क्या हो जाएगा एन माइनस वन हो जाएगा, है ना। तो चलो यहाँ पर इसी फॉर्मूला, यही टी एन का फॉर्मूला है, बहुत इंपॉर्टेंट है हमारा, इसी से ये पूरा एक्सरसाइज सॉल्व होने वाला है। तो Solution गिवन GP, तो क्या हमारे पास है गिवन GP जो हमारे पास है वो GP है two six eighteen fifty four and so on, ऐसा चल रहा है। तो यहाँ पर ए जो देखोगे वो टू आ रहा है और आर जो देखोगे सेकेंड में फर्स्ट, टी आर क्या, आर क्या होता है ना, किसी भी टर्म में उससे ठीक पहले वाले टर्म से डिवाइड कर दो। अगर ये GP है तो तुम सब में सेम ही आएगा। देखिए देखो टू को सिक्स, सिक्स को टू से डिवाइड करोगे थ्री आएगा, एटीन को सिक्स से करोगे थ्री आएगा, फिफ्टी फोर को एटीन से करोगे थ्री आएगा, तो हमेशा थ्री आएगा। तो आर इक्वल टू क्या हो जाएगा, कोई भी ले सकते हो, सिक्स बाई टू थ्री आ गया, है ना। अब देखो बोल रहा है सिक्स टर्म, तो सिंस टी सिक्स, टी सिक्स क्या होता है, ए आर का पावर फाइव, एक कम होता है ना, तो दिस इम्प्लाइज टी सिक्स क्या हो गया, ए कितना है टू, आर कितना है थ्री का पावर फाइव है ना, तो कितना आ रहा है टू इंटू थ्री का पावर फाइव कर लो, तो थ्री का पावर फाइव कितना हो जाएगा, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री जा नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, थ्री जा एटी वन, एटी वन और थ्री जा एटी वन, थ्री जा हो जाएगा तुम्हारा थ्री वन जा थ्री और थ्री जा ट्वेंटी फोर, तो टू फोर थ्री, तो टू फोर थ्री, इसको जब मल्टीप्लाई करोगे तो थ्री टू जा सिक्स, फोर टू जा एट, टू टू जा फोर, तो फोर एटी सिक्स आ गया, ठीक है। तो ये हमारा टी सिक्स है, तो ये हमारा टी सिक्स है, तो ये हमारा एक आंसर आ गया T six. And T N, T N क्या है हमारा, ए आर का पावर एन माइनस वन, तो ए तो हमारा टू हो गया और आर हमारा है थ्री, है ना, आर हमारा क्या है थ्री, तो इंटू थ्री का पावर एन माइनस वन, तो यही हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा टी एन है, तो दूसरा आंसर ये हो गया हमारा टी एन टू इंटू थ्री का पावर एन माइनस वन, ठीक है। ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन था। चलो सेकंड क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टू देखो हमारा क्या है, find the seventeenth and n term. ये सेम पिछले का तरह का ही है, सेवनटीन और एन टर्म निकालने के लिए हमको बोला है। Solution गिवन GP, गिवन हमारे पास GP जो है, ठीक है, हमारे पास GP जो है वो है two, two root two, four, eight root two and so on, ऐसा है। ये हमारे पास GP है। तो ए क्या है हमारे पास टू है, आर क्या हो जाएगा, सेकेंड में फर्स्ट से डिवाइड कर देते हैं, two root two by two, तो टू टू कैंसिल, ये हो गया हमारा रूट टू, ये क्या हो गया हमारा रूट टू, तो ए टू हो गया, आर हो गया रूट टू, ठीक है। अब सिंस टी सेवनटीन, टी सेवनटीन है तो एक कम होना चाहिए, ए आर का पावर सिक्सटीन है ना, टी सेवनटीन है तो ए आर का पावर सिक्सटीन, तो ए हुआ टू, आर हुआ रूट टू का पावर सिक्सटीन, रूट टू का पावर सिक्सटीन, तो ये क्या हो जाएगा टू, और रूट टू का मतलब होता है टू का पावर वन बाई टू, और इसका पावर क्या है हमारा सिक्सटीन, इसका पावर है सिक्सटीन है ना, तो ये क्या हो जाएगा टू इंटू टू का power one by two into sixteen, power का पावर मल्टीप्लाई होता है तो ये टू एट जा हो जाएगा एट बार में, तो टू इंटू टू का पावर एट, इसको लिख लेंगे टू का पावर नाइन, और टू का पावर नाइन क्या होता है फाइव हंड्रेड एंड ट्वेल्व, टू को नाइन बार मल्टीप्लाई करोगे तो फाइव हंड्रेड एंड ट्वेल्व हो जाएगा। तो ये हमारा टी सेवनटीन है, ठीक है, तो टी सेवनटीन कितना हुआ फाइव हंड्रेड ट्वेल्व। चलो अब हमको क्या चाहिए T N and T N, A R का पावर एन माइनस वन, तो ए आर का पावर एन माइनस वन, तो ए कितना है हमारा टू है, आर क्या है हमारा रूट टू है का पावर एन माइनस वन। तो चाहो तो आप यहीं लिख सकते हो, यही कर सकते हो, यहाँ एन माइनस वन हुआ, या फिर आप क्या कर सकते हो टू को लिख सकते हैं रूट टू का स्क्वायर इंटू रूट टू का पावर एन माइनस वन। तो यहाँ पर देखो बेस सेम हो गया दोनों का, तो पावर ऐड हो जाएगा, रूट टू का power two plus n minus one, तो रूट टू का पावर हो जाएगा एन प्लस वन। तो ये हमारा हो गया, तो ये टी एन है। ठीक है बच्चों, ये टी एन आ गया। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। Question number third, find the seventh and nth term. ये भी वही है, सेवेंथ और एंथ टर्म निकालने के लिए बोला है। तो solution given GP, given GP, GP क्या है हमारा zero point four, zero point eight, one point six and so on. तो ए जो यहाँ पर आ रहा है जीरो पॉइंट फोर आ रहा है, और आर जो हमारा आ रहा है ये ए है, फर्स्ट टर्म ए, आर जो आएगा zero point eight by zero point four, तो पॉइंट पॉइंट देखो लाइक डेसिमल है, पॉइंट के बाद एक डिजिट, पॉइंट के बाद एक डिजिट, तो पॉइंट खत्म हो जाएगा, और फोर टू जा एट, तो आर का वैल्यू आ गया टू। अभी यहाँ पर हमको क्या टी सेवन निकालना है, तो सिंस टी सेवन क्या हो जाएगा ए आर का सिक्स, जो भी होता है उससे एक कम, तो ए आर का सिक्स, तो ए क्या है जीरो पॉइंट फोर और आर क्या है दो का पावर छः, दो का पावर छः, ठीक है। तो यहाँ हो जाएगा जीरो पॉइंट फोर इंटू दो का पावर छः क्या होगा सिक्सटी फोर है ना, दो का पावर पाँच चौंसठ बत्तीस, छः हो जाएगा चौंसठ, तो सिक्सटी फोर हो जाएगा, फोर से फोर फोर जा सिक्सटीन कैरी वन, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर, वन ट्वेंटी फाइव और एक डिजिट पर डेसिमल है तो एक डिजिट, तो क्या आ जाएगा हमारा टी सेवन जो है वो ट्वेंटी फाइव पॉइंट सिक्स आ गया, ठीक है। और चलो and T N, T N क्या होता है ए आर का पावर एन माइनस वन, तो ए है जीरो पॉइंट फोर और आर क्या है हमारा टू, टू का पावर एन माइनस वन, टू का पावर एन माइनस वन। तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, जीरो पॉइंट फोर को फोर बाई टेन लिख सकते हैं, पॉइंट का वन उसके बाद एक डिजिट, और टू का पावर एन माइनस वन, तो यहाँ से टू टू जा फोर, फाइव टू जा टेन, तो पावर ऊपर में देखो दो का पावर एक और दो का पावर एन माइनस वन, तो ये वन बाई फाइव तो बाहर हो गया, और टू का power one plus n minus one, base से हमें पावर ऐड कर दो, तो वन वन कैंसिल हो गया, तो ये हो गया हमारा ऊपर टू का पावर एन और नीचे ऊपर टू का पावर एन नीचे फाइव, तो ये हमारा टी एन आ गया, ये हमारा क्या आ गया टी एन, ठीक है, ये हमारा टी एन है टू का पावर एन बाई फाइव, ये हमारा थर्ड नंबर है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर फोर, ये भी वही है, टेंथ टर्म और एंथ टर्म निकालना है, टेंथ टर्म और एंथ टर्म निकालना है। तो Solution क्या है हमारे पास, गिवन GP, गिवन GP जो हमारे पास है Geometrical Progression वो है minus three by four, one by two, minus one by three, two by nine, dot dot dot. तो यहाँ पर ए जो है वो माइनस थ्री बाई फोर है, वहाँ पर आर जो है क्या हो जाएगा one by two by minus three by four. तो ये हो गया one by two into minus four by three, तो कैंसिल हो गया टू टू जा फोर, तो माइनस टू बाई थ्री आ रहा है, ठीक है। माइनस टू बाई क्या आ रहा है, थ्री आ रहा है। तो ए आ गया, आर आ गया। अब हमको क्या करना है, since T ten, T ten क्या होता है, ए आर का पावर नाइन, तो ए है minus three by four into R है माइनस टू बाई थ्री का पावर नाइन, है ना। तो ये आ रहा है माइनस टू बाई थ्री का पावर नाइन। अभी यहाँ माइनस थ्री बाई फोर आ गया, ध्यान से समझना और यहाँ पर देखना ध्यान से कि माइनस का पावर नाइन, माइनस का पावर ऑड रहेगा तो माइनस होगा, टू का पावर नाइन और नीचे क्या है थ्री का पावर नाइन, ऐसे लिख सकते हो। तो यहाँ पर तो माइनस माइनस प्लस हो गया, थ्री फोर को लिख सकते हैं टू का स्क्वायर इंटू टू का पावर नाइन और थ्री का पावर नाइन, है ना। तो यहाँ से देखो फिर क्या हो रहा है, इक्वल्स टू, तो थ्री का पावर देखो यहाँ थ्री का पावर को नीचे उठा के ले आओ और टू का पावर को ऊपर, तो टू का पावर नाइन, नीचे में देखो टू है तो ऊपर जाके माइनस टू हो जाएगा, और थ्री का पावर नाइन ऊपर वन है पावर नीचे आके माइनस वन हो जाएगा, ये हो गया हमारा। तो टू का पावर आ गया हमारा सेवन और थ्री का पावर आ गया एट, तो टू का पावर सेवन पाँच बार में थर्टी टू होता है, छः बार में सिक्सटी फोर और सेवन बार में वन ट्वेंटी एट आ जाएगा, वन ट्वेंटी एट, ठीक है। और थ्री का पावर एट ना, थ्री का पावर एट तो फोर बार में एटी वन होता है, तो eighty one into eighty one, eighty one का स्क्वायर कर लो तो सिक्स फाइव सिक्स वन हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा हो गया आ, क्या था टी टेन, ये हमारा था टी टेन, तो टी टेन इक्वल टू इतना आ गया, तो ये आंसर हमारा एक हो गया, ठीक है। और अपने को क्या टी एन निकालना है, अपने को क्या करना है टी एन निकालना है, and T N, and T N equal to क्या होता है ए आर का पावर एन माइनस वन, ठीक है। तो ए आर का पावर एन माइनस वन, तो ए है हमारा माइनस थ्री बाई फोर और आर है हमारा माइनस टू बाई थ्री का पावर एन माइनस वन। तो इसमें तो और कुछ कर ही नहीं सकते हैं, तो बस यही हमारा आंसर आ गया, minus three by four into minus two by three का पावर एन माइनस वन ही लिख दो, तो ये हमारा टी एन है। तो इसके साथ कुछ नहीं कर सकते हैं, तो ये हमारा आंसर हो गया। ठीक है, एक आंसर ये है और एक आंसर ये है। ठीक है, ये था हमारा क्वेश्चन नंबर फोर। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। Question number five, which term of a GP is this. कहता है GP का कौन सा टर्म ये है। तो solution, given GP, given GP, GP क्या है हमारे पास, three six twelve twenty four so on, and T N जो हमारा है विच टर्म बोला है ना, तो इसको टी एन मान लेते हैं, एंथ टर्म मान लेते हैं। ठीक है, और ये विच टर्म पूछा है ना, and T N equals to three zero three zero seven two, three zero seven two मान लेते हैं इसको से। ठीक है, टी एन ये है हमारा, टी एन ये है। तो यहाँ पर देखो तो ए जो है फर्स्ट टर्म जो है वो थ्री है, डी जो है सॉरी आर जो है कॉमन रेशियो जो है सिक्स बाई थ्री कर लो तो वो टू है। तो since T N equals to क्या होता है, ए आर का पावर एन माइनस वन। हमको ना एक्चुअली विच टर्म बोला, तो टी एन ये माने तो हमको पता करना है कौन सा टर्म है, एन का वैल्यू पता करना है। तो टी एन इक्वल टू इतना, तो टी एन की जगह क्या हो जाएगा थ्री जीरो सेवन टू, और ए क्या है हमारा थ्री, आर क्या है टू, टू का पावर एन माइनस वन। तो सबसे पहले क्या करेंगे, देखो ये थ्री यहाँ मल्टीप्लाई इधर ला के डिवाइड कर लो, तो three zero seven five three zero seven two by three, और ये हो जाएगा टू का पावर एन माइनस वन। तो ये इससे इसको कैंसिल करो, थ्री वन जा थ्री जीरो, थ्री टू जा सिक्स, थ्री फोर जा ट्वेल्व। अभी यहाँ पर क्या हो रहा है ten twenty four, ten twenty four है ना, तो ten twenty four equals to two का पावर एन माइनस वन ऐसा हो रहा है। ठीक है, तो अभी टेन ट्वेंटी फोर को हम ना फैक्टराइज कर लेते हैं, इसका प्राइम फैक्टर कर लेते हैं, टेन ट्वेंटी फोर, और ये देखो क्या है हमारा, टू से फाइव टू जा टेन, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, फिर टू से टू टू जा फोर, फाइव टू जा टेन, सिक्स टू जा ट्वेल्व, फिर टू से टू वन जा टू, टू टू जा फोर, सिक्स टू जा एट टू जा सिक्सटीन, फिर टू से सिक्सटी फोर, फिर टू से थर्टी टू, फिर टू से सिक्सटीन, फिर टू से एट, फिर टू से फोर, फिर टू से टू, तो one two three four five six seven eight nine ten, तो ये टू का पावर टेन हो गया है ना। तो टेन ट्वेंटी फोर को क्या लिख सकते हैं, टू का पावर टेन इक्वल्स टू टू का पावर एन माइनस वन। तो यहाँ से क्या हो गया, this implies ten equals to n minus one. ठीक है, तो एन इक्वल टू क्या हो जाएगा, टेन प्लस वन, तो एन इक्वल टू क्या हो गया, 11th। तो रिक्वायर्ड टर्म जो है हमारा 11th टर्म है, तो required term equal to 11th term, 11th term, required term जो है वो 11th टर्म है, ठीक है। चलो ये था हमारा 5 नंबर। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 6 क्या है, Solution गिवन GP, यहाँ पे विच टर्म, कौन सा टर्म ये है, गिवन GP, GP क्या है हमारा देखो तो, given GP minus one by sorry one by four है, one by four minus one by two one, और एंड टी एन, टी एन मान लेते हैं, T N equal to minus one two eight मान लेते हैं से, ठीक है, ऐसा है। तो ए देखो यहाँ पर क्या आ रहा है, वन बाई फोर, आर जो आ रहा है minus one by two second term by first term one by four, तो minus one by two into four by one, तो यहाँ से कैंसिल होकर टू, तो कितना आ गया माइनस टू, ए आ गया आर आ गया। Since T N equals to क्या होता है, ए आर का पावर एन माइनस वन, तो टी एन क्या है हमारे पास, टी एन है माइनस वन टू एट, और ए क्या है वन बाई फोर, और आर क्या है माइनस टू का power n minus one, minus two का पावर एन माइनस वन, ठीक है। ये फोर मल्टीप्लाई कर लो यहाँ पर, तो minus one two eight into four, ठीक है, और ये हो गया माइनस टू का पावर एन माइनस वन, पूरा माइनस टू है भाई हमारा, माइनस टू का पावर एन माइनस वन। तो इसको अगर हम लोग देखा जाए तो माइनस इसको पूरा अगर देखा जाए तो फोर एट जा थर्टी टू, या फिर इसको तोड़ लो ना पूरा, फोर एट जा thirty two carry three, four two जा एट थ्री इलेवन कैरी वन, और फोर और वन फाइव, तो फाइव हंड्रेड ट्वेल्व और माइनस टू का पावर एन माइनस वन। अब देखो तो हम लोग ना फाइव हंड्रेड ट्वेल्व को जब तोड़ोगे, फैक्टराइज करोगे, प्राइम फैक्टराइजेशन करो, फाइव हंड्रेड ट्वेल्व का प्राइम फैक्टराइजेशन करो, टू से करते हैं, टू टू जा फोर, फाइव टू जा टेन, सिक्स टू जा ट्वेल्व, फिर टू से वन ट्वेंटी एट, फिर टू से सिक्स टू जा ट्वेल्व, फोर टू जा एट, फिर टू से थर्टी टू, फिर टू से सिक्सटीन, फिर टू से एट, फिर टू से आ, फिर टू से करोगे तो फोर, फिर टू से करोगे तो टू, तो one two three four five six seven eight nine, nine आ रहा है ऑड नंबर है ना, तो हम लोग इसको क्या लिख सकते हैं, ऑड नंबर है ना, तो माइनस टू का पावर नाइन, क्योंकि नाइन ऑड है तो माइनस रह जाएगा, टू का पावर नाइन फाइव हंड्रेड ट्वेल्व हो जाएगा, और माइनस टू का पावर एन माइनस वन, और इस तरह से देखो क्या हो गया हमारा nine equals to n minus one, तो एन की जो वैल्यू है वो हो जाएगा नाइन प्लस वन और एन इक्वल टू हो गया टेन। तो required term is tenth term. तो रिक्वायर्ड टर्म क्या है हमारा, required term equal to tenth term. Required term क्या है हमारा, टेंथ टर्म है। इसको मिटा सकते हो, रफ था ये। रिक्वायर्ड टर्म जो है हमारा टेंथ टर्म है। ठीक है बच्चों, तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। Question number seven, which term, ये भी सेम वही सम है हमारा। तो solution given GP, given GP root three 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 root three and so on, and T N देखो क्या है हमारे पास सेवन ट्वेंटी नाइन, सेवन ट्वेंटी नाइन से मान लेते हैं कि ये टी एन है। तो यहाँ पर ए का बात अगर हम लोग कर लें तो वो रूट थ्री है, और आर का बात कर लें तो थ्री बाई रूट थ्री है। एक्चुअली बच्चों थ्री जो होता है ना root three into root three होता है, root three into root three, three को root three into root three लिख सकते हैं, और नीचे रूट थ्री है तो एक रूट थ्री कैंसिल होकर सिर्फ ये क्या बच जाएगा, रूट थ्री बच जाएगा। तो आर हमारा रूट थ्री हो गया है ना। अब since T N equal to होता है ए आर का पावर एन माइनस वन, तो दिस इम्प्लाइज टी एन क्या है हमारा सेवन ट्वेंटी नाइन और ए है रूट थ्री और आर भी है रूट थ्री का पावर एन माइनस वन। ठीक है, तो यहाँ पर हो जाएगा सेवन ट्वेंटी नाइन। अच्छा सेवन ट्वेंटी नाइन को जो हम लोग ना फैक्टराइज कर लेते हैं, प्राइम फैक्टराइजेशन करते हैं सेवन ट्वेंटी नाइन का, तो नाइन नाइन एटीन थ्री से जाएगा, थ्री टू जा सिक्स, थ्री फोर जा ट्वेल्व, थ्री थ्री जा नाइन, फिर थ्री से जाएगा एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, थ्री वन जा थ्री, फिर थ्री से जाएगा ट्वेंटी सेवन, फिर थ्री से जाएगा नाइन, फिर थ्री से जाएगा थ्री, तो one two three four five six, तो यहाँ पर थ्री का पावर सिक्स आ रहा है, थ्री का पावर क्या आ गया सिक्स, और यहाँ पर रूट थ्री का देखो यहाँ पर इसका पावर वन मल्टीप्लाई है ना तो ऐड हो जाएगा पावर, तो रूट थ्री का पावर एन यहाँ पर वन है और इसका power n plus n minus one है, तो वन वन कैंसिल हो गया, तो ये हो रहा है हमारा थ्री का पावर सिक्स और रूट थ्री का पावर वन, तो थ्री का पावर वन बाई टू का पावर एन, तो यहाँ हो गया तुम्हारा थ्री का पावर सिक्स और थ्री का पावर एन बाई टू। ठीक है, थ्री का पावर क्या हो गया एन बाई टू। तो अब देखो यहाँ से क्या हो रहा है six equals to n by two, तो यहाँ से एन इक्वल्स टू कितना हो रहा है सिक्स टू जा ट्वेल्व, एन का वैल्यू कितना आ गया ट्वेल्व हो गया। ठीक है, एन का वैल्यू कितना आ गया ट्वेल्व हो गया। तो इसका मतलब हमारा जो रिक्वायर्ड टर्म है Required term equals to twelfth term, twelfth term, required term क्या है हमारा, ट्वेल्थ टर्म है, है ना। रिक्वायर्ड टर्म क्या है हमारा, ट्वेल्थ टर्म है। ठीक है बच्चों, ये हमारा हो गया। चलो सेवन के बाद हम लोग आते हैं एट में, सेवन के बाद आते हैं हम लोग एट में। ठीक है, तो एट देखो क्या कर रहा है, find the geometric series whose fifth and eighth term are eighty and sixty, eighty and sixty four, six forty, eighty and six forty. कहता है हमारा फिफ्थ और एट्थ टर्म जो है एट्टी और सिक्स फोर्टी है, एट्टी और सिक्स फोर्टी है। ठीक है, तो चलो देखो अभी ध्यान से Solution. तो हमको ज्योमेट्रिक सीरीज निकालना है, मतलब GP निकालना है। तो given, given in a GP, in a GP एक Geometric Progression में फिफ्थ टर्म क्या है, एट है, सॉरी एट्टी है, एंड एट्थ टर्म क्या है, सिक्स फोर्टी है, सिक्स फोर्टी है। इन अ GP ये दिया हुआ है। तो मान लेते हैं let A be the first term, A be the first term and R be the common ratio. A first term है और आर क्या है हमारा, कॉमन रेशियो है। ठीक है, तो सिंस देखो ध्यान से, since T five, T five equals to eighty है, तो टी फाइव को हम लोग क्या लिख सकते हैं, ए आर का four equals to eighty, equation one ले लेते हैं, एंड टी एट जो है वो क्या है, सिक्स फोर्टी है, तो इससे क्या हुआ, टी एट को क्या लिख सकते हैं, ए आर का सेवन है ना, इक्वल टू सिक्स फोर्टी हो गया। इसको नंबर टू ले लेते हैं। अब इक्वेशन टू को इक्वेशन वन से डिवाइड करते हैं, Equation two divided by equation one we get. तो इक्वेशन टू को हम लोग इक्वेशन वन से डिवाइड करते हैं तो क्या आ जाता है, तो दिस इम्प्लाइज ए आर का सेवन बाई ए आर का four equals to six forty by eighty. तो यहाँ से ए ए कैंसिल हो गया, और देखो ऊपर में सेवन पावर है, नीचे फोर पावर है ना, और यहाँ से ये कट जाएगा और एट एट जा सिक्सटी फोर है ना। तो क्या हो रहा है यहाँ पर देखो ध्यान से कि are to the power ऊपर जाएगा पावर तो माइनस हो जाएगा, seven minus four equals to eight, two का पावर क्या कर सकते हैं, थ्री लिख सकते हैं एट को, तो यहाँ पर आर का पावर थ्री इक्वल्स टू टू का पावर थ्री हो गया। तो इस तरह से आर का वैल्यू क्या हो गया, टू हो गया, आर का वैल्यू हमारा टू हो गया। ठीक है, अच्छा फ्रॉम वन फ्रॉम वन, वन से देखो तो क्या है हमारे पास, ए आर का जो है फोर इक्वल टू एट्टी है, तो यहाँ क्या हो रहा है ए और आर हो रहा है टू का फोर इक्वल टू एट्टी, तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि ए ऊपर है एट्टी और नीचे टू का पावर फोर क्या हो जाएगा सिक्सटीन, तो ये सिक्सटीन हो जाएगा, तो सिक्सटीन फाइव जा एट्टी, तो ए का वैल्यू जो है वो फाइव आ गया है ना, ए का वैल्यू फाइव आ गया। अब अपने को ज्योमेट्रिक सीरीज लिखना है, तो सिंस GP जो होता है वो GP जो होता है वो होता है A, A R, A R square, A R cube, A R four और सो ऑन। तो दिस इम्प्लाइज, तो दिस इम्प्लाइज ये GP क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा फाइव, आर क्या है टू, तो फाइव टू जा टेन, फिर टेन में टू करो तो ट्वेंटी, फिर टेन ट्वेंटी में टू करो तो फोर्टी, फिर फोर्टी में टू करो तो एट्टी, और ऐसे चला जाएगा। तो ये हमारा GP है, ठीक है। GP को दैट इज लिख लो यहाँ पे, दैट इज ये, तो यही हमारा आंसर हो गया। GP जो हमारा है वो फाइव टेन ट्वेंटी फोर्टी एट्टी ये चल रहा है। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर एट। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन, ये भी वही है तुम्हारा solution GP whose first term given in a GP, in a GP T four one by eighteen and T seven minus one by four eighty six, T four one by eighteen, T seven minus one by four eighty six. अब देखो मान लेते हैं let first term equals to, let first term जो है वो ए है एंड कॉमन रेशियो जो है वो आर है। तो सिंस टी फोर इक्वल्स टू क्या है वन बाई एटीन है, तो टी फोर को हम लोग क्या लिख सकते हैं, ए आर का three equals to one by eighteen लिख सकते हैं, ये नंबर वन हो गया। एंड टी सेवन जो है वो है हमारा minus one by four eight six है, तो दिस इम्प्लाइज ए आर का जो सिक्स है minus one by four eight six है, ये नंबर टू लिख सकते हैं, ठीक है। अब इक्वेशन टू के इक्वेशन वन से डिवाइड करो, equation two minus equation one we get, तो टू को वन से डिवाइड कर रहे हैं तो हो जाएगा ए आर का सिक्स बाई ए आर का थ्री, ठीक है, equals to minus one by four eighty six, minus one by four eighty six four eighty six by नीचे क्या हो जाएगा वन बाई एटीन। तो यहाँ से ए ए तो क्या हो गया, कैंसिल हो गया, और ऊपर चल रहे हैं हम लोग। तो दिस इम्प्लाइज आर का power six minus three equals to minus one by four eighty six into eighteen by one. तो एटीन से तो इसको कटना ही चाहिए, आ, तो एटीन टू जा थर्टी सिक्स, फोर्टी एट में थर्टी सिक्स या ट्वेल्व वन ट्वेंटी सिक्स है ना, तो एटीन सेवन जा वन ट्वेंटी सिक्स। तो यहाँ पर क्या हो गया, आर का power three equals to minus one by twenty seven होता है थ्री का पावर थ्री, तो इसको हम लोग लिख सकते हैं आर का पावर थ्री और माइनस वन बाई थ्री का पावर भी थ्री कर लेंगे तो हो जाएगा minus one by twenty seven, ठीक है, क्योंकि थ्री है, निगेटिव का पावर थ्री निगेटिव होगा। तो यहाँ से आर जो है ना हमको पता चला माइनस वन बाई थ्री, तो आर यहाँ से पता चल गया, ठीक है। अब हम लोग फ्रॉम वन चलते हैं, तो फ्रॉम वन, तो वन से क्या है हमारा टी फोर जो है वन बाई एटीन है, सॉरी ए आर का क्यूब, ए आर का क्यूब वन बाई एटीन है, तो ए आर हो गया माइनस वन बाई थ्री का cube equals to one by eighteen है ना। तो अब देखो यहाँ से क्या हो जाएगा, this implies A into minus one by twenty seven equals to one by eighteen. तो यहाँ से ए इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, ट्वेंटी सेवन ऊपर चला गया, अब माइनस दोनों साइड मल्टीप्लाई करोगे तो माइनस ही हो जाएगा ट्वेंटी सेवन बाई एटीन है ना, या माइनस तुम चाहो तो नीचे ले लो, ये माइनस नीचे आ गया, फिर बाद में ऊपर कर लेंगे कोई बात नहीं है। तो ए इक्वल्स टू देखो नाइन थ्री जा नाइन टू जा, तो माइनस थ्री बाई टू, तो ए क्या है तुम्हारा माइनस थ्री बाई टू है। अब ए इतना आ गया, ठीक है, आर अब इतना आ गया। GP is, GP is, GP क्या हो जाएगा, A A R, A R square, A R cube and so on. तो this implies, this implies minus three by two in दूसरा A R minus three by two into minus one by three, फिर minus three by two into minus one by three का स्क्वायर और, और सो ऑन, ऐसा ही चलते रहेगा। तो दिस इम्प्लाइज ये क्या हो जाएगा माइनस थ्री बाई टू और माइनस माइनस यहाँ से three by three by two, three by two cut जाएगा तो क्या बचेगा वन बाई टू बच जाएगा। Three by two, three by two कटा तो क्या वन बाई टू बचा। और फिर देखो यहाँ पर माइनस थ्री बाई टू और वन बाई नाइन, तो माइनस थ्री बाई टू और क्रॉस वन बाई नाइन, तो यहाँ से थ्री कट गया और ऐसे चलेगा। तो this implies minus three by two, one by two और माइनस वन बाई सिक्स, ये हमारा सिक्स है एंड सो ऑन। तो ये हमारा आंसर हो गया। तो minus three by two, one by two, minus one by six, ये हमारा आंसर हो गया, ठीक है। यही हमारा GP है, रिक्वायर्ड GP.
ये था हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन, ठीक है, ये हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन था। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन। देखो क्या है, fifth eighth eleventh term of a GP are A B C. Fifth eight और इलेवेंथ टर्म ए बी सी है, तो क्या प्रूफ करना है कि B square equal to A C होगा। तो Solution क्या है हमारे पास, in a GP given given in a GP in a GP, एक GP में जो है in a GP fifth term fifth term A, eighth term eighth term B और eleventh term eleventh term C, ठीक है, ये है हमारा GP में fifth term A, eighth term B और इलेवेंथ टर्म सी। तो लेट, क्योंकि ए बी सी यूज हो चुका है तो मान लेते हैं let let first term first term equals to capital A मान लेते हैं एंड कॉमन रेशियो जो है कैपिटल आर मान लेते हैं। चाहो तो कुछ भी मान लो, एक्स वाई भी मान लो, कुछ भी मान सकते हो, बट ए आर मान लिए। तो since T five equals to क्या होता है, T five equals to A R का पावर फोर है ना, एक कम होता है, तो टी फाइव क्या है हमारा ए, तो this implies A equals to A R का फोर, ठीक है। अब देखो इसको नंबर वन ले लो, टी एट इक्वल्स टू होता है ए आर का seven, T four A R का सेवन, तो टी फोर होता है, टी फोर क्या है बी, टी एट क्या है बी है, टी एट हो गया ए आर का सेवन, तो ये B equals to A R का सेवन, ये नंबर टू हो गया। और टी इलेवन, टी इलेवन होता है ए आर का टेन, तो this implies C equals to A R का टेन, ये रहा नंबर थ्री। अच्छा अब देखो तो नौ एल एच एस नौ, B square equals to, B square क्या है तुम्हारा ए आर का सेवन का स्क्वायर, कहाँ से आया फ्रॉम टू, फ्रॉम टू, ये टू से आ रहा है, तो यहाँ से क्या हो जाएगा ए स्क्वायर और आर का सेवन का स्क्वायर, सेवन टू जा फोर्टीन, ऐसा आ रहा है ना। अच्छा हमको क्या प्रूफ करना है ए सी, तो ए देखो क्या है ए आर का फोर, तो यहाँ से हम लोग क्या करते हैं ए स्क्वायर का ए ले लेते हैं और आर का फोर ले लेते हैं, ठीक है, और फिर ए ले लेते हैं। अब क्या फोर्टीन में फोर आ गया, टेन बच गया, आर का टेन ले लेते हैं, तो ये वाला हो गया हमारा ए और ये वाला हमारा हो गया सी, तो ये हो गया ए और सी और ये है तुम्हारा बी स्क्वायर, ठीक है, यही हमारा हो गया कहाँ से from one and three, from one and थ्री से, वन और थ्री से, तो ये तो B square equals to A C, ये हमारा प्रूफ हो गया। ठीक है, ये हमारा प्रूफ हो गया। ये था हमारा टेन नंबर। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन है ना, क्या है हमारे पास, first term of a GP is minus three, अच्छा square of second term is equal to four term, find seven term. तो solution given in a GP, in a GP first term T one, जिस फर्स्ट टर्म माइनस थ्री हो गया, and square of second term T two का square equal to four term T four, इतना। तो मान लेते हैं let first term equals to A and common ratio equals to R. तो since T one equals to minus three, तो टी वन तो ए हो जाएगा, फर्स्ट टर्म है माइनस थ्री, एंड टी टू का square equals to T four, T two का स्क्वायर इक्वल्स टू क्या है तुम्हारा टी फोर है। ठीक है, तो this implies T two, T two क्या है हमारा ए आर का square equals to T four क्या है हमारा, टी फोर है ए आर का क्यूब, टी फोर है ए आर का क्यूब। तो ए तो हमारा यहाँ पर हो गया A square R square, A R का क्यूब। तो यहाँ से हो रहा है A square by A, A square by A, R cube by R square. A यहाँ से कैंसिल हो गया, आर स्क्वायर कैंसिल हो गया, यहाँ पे आर बचा। तो this implies A equals to R, A equals to R. तो दिस इम्प्लाइज ए क्या है हमारे पास minus three equals to R आ गया। तो आर भी कितना आ गया हमारा माइनस थ्री आ गया। ठीक है, आर भी हमारा माइनस थ्री आ गया। अब बोल रहा है नौ सेवेंथ टर्म, नौ सेवेंथ टर्म क्या है टी सेवन ए आर का सिक्स, तो this implies T seven A कितना आ रहा है माइनस थ्री और आर कितना आ रहा है माइनस थ्री का पावर सिक्स। तो इस तरह से आ रहा है माइनस थ्री का पावर सेवन, माइनस थ्री का पावर सेवन, तो माइनस का पावर सेवन तो माइनस आ जाएगा और थ्री का पावर सेवन, थ्री को सेवन बार मल्टीप्लाई करोगे तो थ्री थ्री जा नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन थ्री जा ट्वेंटी सेवन थ्री जा एट्टी वन, एट्टी वन थ्री जा टू फोर्टी थ्री और फिर थ्री जा थ्री थ्री जा नाइन, थ्री थ्री जा नहीं थ्री जा करेंगे ना, तो ये तो हो गया तुम्हारा पाँच बार में, छः बार में हो जाएगा थ्री थ्री जा नाइन, फोर थ्री जा ट्वेल्व, कैरी वन, और थ्री टू जा सिक्स वन सेवन, और फिर ये सेवन बार में थ्री बार में करोगे तो नाइन थ्री जा twenty seven, carry one, nine three जा twenty seven, carry two, four three जा ट्वेल्व, फोर थ्री जा ट्वेल्व, फोर थ्री जा ट्वेल्व, थ्री थ्री जा नाइन, सॉरी फोर थ्री जा ट्वेल्व होगा ना, थ्री थ्री जा नाइन, फोर थ्री जा ट्वेल्व, कैरी वन इतना, तो नाइन थ्री जा twenty seven, carry two, three two जा सिक्स टू एट, और थ्री टू सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन। तो टी सेवन क्या आ रहा है हमारा, टी सेवन जो हमारा आ रहा है वो minus two thousand one hundred eighty seven आ रहा है, ठीक है। ये हमारा 11th नंबर है। चलो नेक्स्ट चलते हैं, twelve, find the six term from end, end से सिक्स टर्म है ना, तो Solution एंड से सिक्स टर्म, तो गिवन GP, GP जो है हमारा, गिवन GP जो हमारा है वो एट है, फोर है, टू है, और लास्ट वाला टर्म है टेन ट्वेंटी फोर। तो एंड की बात कर रहे हैं, है ना, एंड से उल्टा मतलब इधर से, तो इधर से चल रहा था तो ध्यान देना, इधर से चल रहा था तो आर आएगा, इधर से चलेंगे तो आर माइनस में आ जाएगा, रेसिप्रोकल आ जाएगा, नहीं इधर से उल्टा आर हो जाएगा, बस यही फर्क होता है, ठीक है। तो बोल रहा है सिक्स टर्म फ्रॉम एंड, तो from end, from end, end से ए क्या हो गया हमारा, फ्रॉम एंड से क्या है वन वन जीरो टू एट है, ठीक है। आर क्या हो जाएगा उल्टा, इधर से अगर करते तो सेकंड माइनस फर्स्ट करते हैं, फोर बाई एट करते हैं, इधर से उल्टा कर रहे हैं, इधर से चल रहे हैं तो eight minus four, eight by two कर लेंगे, तो यहाँ पर फोर बाई एट करते हैं, यहाँ पे एट बाई फोर कर लेंगे, तो ये क्या हो जाएगा टू, तो आर हो गया टू, ठीक है। तो six term, sixth term from end, from end equal to क्या हो जाएगा ए आर का फाइव, क्योंकि उल्टा चल रहे हैं तो ये ए भी उल्टा लिए हैं, आर भी उल्टा लिए हैं हम लोग, तो ए क्या है one by one, one zero two eight, one zero two eight, R क्या है टू का पावर फाइव, ठीक है, टू का पावर फाइव। तो यहाँ पर भी हम लोग क्या कर सकते हैं, टू का पावर फाइव क्या हो जाएगा thirty two by one zero two eight. अब इसको काट लो आप, थर्टी टू थ्री बार में नाइन्टी सिक्स, तो थर्टी टू थ्री जा नाइन्टी सिक्स, यहाँ पे क्या बच गया अब, यहाँ पे बच गया नाइन्टी सिक्स हो गया, पाँच बार में बत्तीस, ठीक है, नीचे आ रहा है one zero two eight, sorry one zero two four है भाई, टू फोर है, टू फोर है, ठीक है, टू फोर है, ठीक है, यहाँ टू फोर है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो गया, थर्टी टू थ्री जा नाइन्टी सिक्स, अभी यहाँ से कि नाइन्टी सिक्स हटा दो तो यहाँ पे सिक्सटी फोर बच रहा है, तो थर्टी टू टू जा सिक्सटी फोर इक्वल टू ये तो वन बार में वन बाई थर्टी टू, तो ये हमारा आंसर हो गया, ठीक है, ये हमारा आंसर हो गया। ट्वेल्व का क्वेश्चन था ये तुम्हारा वन बाई थर्टी टू। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। थर्टीन, इसमें फोर्थ टर्म फ्रॉम एंड बोला है, तो Solution गिवन GP, GP जो है हमारा टू बाई ट्वेंटी सेवन है, थ्री बाई नाइन है, टू बाई थ्री है और वन सिक्स टू है। तो from end, from end, end से क्या हो रहा है तुम्हारा, फ्रॉम एंड ए जो है वन सिक्सटी टू है फ्रॉम एंड से, और आर जो होगा ये वाला उल्टा, इधर से नहीं उल्टा उल्टा डिवाइड करेंगे तो two by twenty seven divided by three by nine equals to two by twenty seven, divide को मल्टीप्लाई में चेंज करो nine by three, nine three जा ट्वेंटी सेवन, तो टू बाई थ्री, ये क्या हो गया हमारा टू बाई थ्री, आर हो गया टू बाई थ्री, ये आ गया इतना, ठीक है। तो fourth term, fourth term from end, end से जो फोर्थ टर्म है ए आर क्यूब, तो one sixty two into R, two by three का क्यूब, तो ये आ जाएगा one sixty two into two by three into two by three, two का टू का पावर थ्री एट कर लो और ट्वेंटी सेवन कर लो, है ना, ट्वेंटी सेवन कर लो। अच्छा आ, अभी देख लेते हैं हम लोग इसको, थ्री का क्यूब नाइन, थ्री जा ट्वेंटी सेवन, थ्री थ्री जा नाइन, और कुछ गड़बड़ तो नहीं है हमारा, सॉरी टू बाई नाइन, हम थ्री बाई नाइन ले लिए यहाँ पे, टू बाई नाइन है भाई, ये टू बाई नाइन है, तो यहाँ भी टू आ जाएगा, तो ये टू टू कैंसिल होके वन बाई थ्री बचेगा सिर्फ, तो यहाँ भी one by one by three होगा, तो ये वन बाई ट्वेंटी सेवन हो गया, ठीक है। अच्छा अब ये सिक्स बार में चला जाएगा, तो क्या हो जाएगा सिक्स हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा हो जाएगा, ये थर्टीन हमारा है।
हाँ, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। सिक्स हमारा क्वेश्चन है। Fourteen, if A B C are pth qth r term of a GP so that, ये दिखाना है अपने को। Solution गिवन क्या दिया हुआ है, given in a GP, in a GP pth term TP equals to A, qth term TQ equals to B और rth term TR equals to C। ठीक है, अच्छा ये शो करना है अपने को, तो यहाँ पर मान लेते हैं let first term, first term equals to A and common ratio equals to R. Common ratio क्या है हमारा, आर है। फर्स्ट टर्म ए और कॉमन रेशियो क्या कर लिए हम लोग, आर ले लिए। तो टी पी, तो, तो टी पी इक्वल्स टू क्या है तुम्हारा, टी पी इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, ए आर का पावर पी माइनस वन, तो this implies A equals to A R का पावर पी माइनस वन। ठीक है, टी क्यू क्या है हमारे पास, ए आर का पावर क्यू माइनस वन, तो टी क्यू क्या है हमारा, B, B equals to A R का पावर क्यू माइनस वन, और टी आर क्या है हमारा, ए आर का पावर आर माइनस वन, तो सी इक्वल्स टू क्या हो गया, ए आर का पावर आर माइनस वन, सब आ गया है ना। इसको चाहो तो वन ले लो, इसको चाहो तो टू ले लो, इसको चाहो तो थ्री ले लो। Now L H S, L H S देखो क्या है हमारा, Q minus R log A plus R minus P log B plus P minus Q log C, तो दिस इक्वल्स टू है ना, दिस इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, एक्चुअली ना इसको हम ना थोड़ा सा यहाँ से हटा लेते हैं, अरे नहीं हुआ, ए ए हो गया यहाँ पर, फिर R minus P, R minus P log B plus P minus Q log C, तो ये क्या हो जाएगा, लॉग ए का power Q minus R plus Q, ये फॉर्मूला होता है ना, ये फॉर्मूला होता है क्या कि लॉग ए का power B equals to B log A है ना, और बी लॉग ए, और बी लॉग ए है तो बी ना पावर बन जाता है, तो वही यहाँ पर जो मल्टीप्लाई वो पावर बन गया, तो ए का पावर क्यू माइनस आर हो गया, और फिर लॉग बी का पावर आर माइनस पी हो गया, फिर लॉग सी का पावर पी माइनस क्यू हो गया, ठीक है। तो ये क्या हो गया, प्लस में है तो ये हो जाएगा लॉग ए का power Q minus R into B का power R minus P into C का पावर पी माइनस क्यू, ठीक है। तो ये मल्टीप्लाई हो गया। तो अब देखो यहाँ पर ए, तो लॉग ए के जगह क्या डाल सकते हैं, ए के जगह डाल सकते हैं हम लोग ए आर का पावर, ए आर का power P minus one, A R का पावर पी माइनस वन और इसका पावर हो गया क्यू माइनस आर। फिर बी को हम लोग क्या लिख सकते हैं, ए आर का पावर क्यू माइनस वन का पावर आर माइनस पी, ठीक है। और सी को हम लोग क्या लिख सकते हैं, ए आर का पावर आर माइनस वन का पावर क्या हो जाएगा, P minus Q, P minus Q है ना ये सारा। अच्छा एक फॉर्मूला यहाँ जो लगाए थे हम लोग वो क्या लगाए थे, लगाए थे log A plus log B plus log C, किसी भी बेस पर हो ये सब हो जाता है मल्टीप्लाई लॉग ए बी सी। तो ये हम लोग फार्मूला यूज़ किए लॉग का, ठीक है, ये लॉग का फार्मूला यूज़ किया। तो चलो देख लो यहाँ से, तो अभी यहाँ पर क्या हो जाएगा, लॉग पावर का पावर मल्टीप्लाई होगा ना, ए का पावर क्यू माइनस आर और आर का पावर मल्टीप्लाई करो P R sorry P Q minus P R minus Q plus R, फिर यहाँ ए का पावर आर माइनस पी और आर का power Q R minus Q P minus R plus P और इंटू ए का पावर पी माइनस क्यू और आर का power R P minus R Q minus P plus Q. अब यहाँ से देखो लॉग सारा ए का पावर ऐड कर लो तो क्यू माइनस आर प्लस यहाँ पर क्या है आर माइनस पी प्लस यहाँ पर क्या है पी माइनस क्यू और फिर आर का पावर सारा ऐड कर लो P Q minus P R minus Q plus R plus इसका आर का पावर ले लो Q R minus Q P minus R plus P plus R P minus R Q minus P plus Q. सबको काट कूट लो, यहाँ से देखो सबको काट दो, सब कट जाएगा ना, सारा प्लस माइनस पेयर में है तो सब कैंसिल हो जाएगा, सब कुछ भी नहीं बचेगा, सब कैंसिल हो जाएगा। और क्या हो जाएगा, लॉग ए का जीरो लॉग आर का भी जीरो है ना, तो ए का जीरो भी वन और आर का भी zero, log one into one, तो वन इंटू वन हो गया लॉग वन, और लॉग वन की वैल्यू क्या होती है, जीरो होती है, और ये हो गया आर एच एस प्रूव्ड।
ठीक है, तो ये हमारा आर एच एस प्रूफ्ड हो गया। यह था हमारा चौदह नंबर। ठीक है बच्चों, तो इस तरह से हम लोगों ने चौदह नंबर बना लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। Question number fifteen, the third term of a GP is, GP का जो थर्ड टर्म है वो फोर है। Product of first five terms चाहिए। Solution मान लेते हैं, given given in a GP, in a GP third term T three equals to four, let मान लेते हैं first term A and common ratio R. First term A है, कॉमन रेशियो क्या है, आर है। ठीक है, तो अभी क्या हो जाएगा, तो फर्स्ट टर्म टी वन हो जाएगा ए, टी टू हो जाएगा ए आर, टी थ्री हो जाएगा A R square, T four हो जाएगा ए आर क्यूब और टी फाइव हो जाएगा ए आर फोर। क्या बोला, find the product of first five term. अब यहाँ पर तो इतना आ गया, इतना, तो देन देन इतना, तो since T three equals to four, तो टी थ्री क्या है, तो this implies T three A R square equals to four, तो ए आर स्क्वायर हमारे पास फोर है, ये इसको वन ले लो। नौ, अब हमको प्रोडक्ट निकालना है। नौ, product of first five term, product of first five terms are, first five terms का जो प्रोडक्ट है वो क्या हो जाएगा, T one into T two into T three into T four terms equals to लिख देते हैं ना, equals to into T five और equals to T one A into A R into A R square into A R cube into A R four. तो देखो सब ए का पावर जोड़ लो, तो ए का पावर हो जाएगा one two three four five और आर का power one two three three six four ten, तो आर का पावर टेन। तो इसको लिख सकते हैं ए आर स्क्वायर का पावर फाइव और ए आर स्क्वायर क्या है हमारा फोर है, ए आर स्क्वायर क्या है फोर है, फोर का पावर फाइव फ्रॉम वन, फोर का पावर फाइव, फोर का पावर फाइव कर लो मतलब टू का पावर टेन, तो टू का पावर टेन क्या हो जाएगा टेन ट्वेंटी फोर है ना। तो ये हमारा आंसर हो गया, तो टेन ट्वेंटी फोर हमारा आंसर हो गया। ये था हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर 16 देखो क्या कह रहा है। इन अ फाइनाइट GP, ठीक है, मतलब नंबर ऑफ टर्म्स GP में फाइनाइट है, prove that product of the terms equidistance from beginning and end, term जो बिगिनिंग से और एंड से इक्विडिस्टेंस पर है, product of first and last term, first और लास्ट टर्म के प्रोडक्ट के बराबर है। तो मान लेते हैं let in finite GP, let in finite GP, finite GP, in finite GP first term, in finite GP first term equals to A, common ratio equals to R, और last term, last term equals to T N जो है लास्ट टर्म है और वो एल के बराबर है। किसके बराबर है? एल के बराबर है, ठीक है। अब देखो, अब ये हमारा आर्थ टर्म है, ये लास्ट टर्म है, कॉमन रेशियो आर मान लिए। तो अभी देखना है prove that the product of terms equidistance from beginning and end, beginning and end, beginning and end. तो चलो हम लोग निकाल लेते हैं rth term from beginning, rth term from beginning या फिर x term from beginning, x term from beginning, beginning से एक्स टर्म क्या होगा, है ना, बिगिनिंग से एक्स टर्म तो टी एक्स हो जाएगा, तो ए आर का पावर एक्स माइनस वन, ठीक है, और x term from end, from end, end से जो एक्स टर्म होता है वो होता है T N minus X plus one, ये होता है। याद रखना ये कि rth term from end, rth term from end, from end, end से जो आर्थ टर्म होता है वो होता है T N minus R plus one. तो हमने एक्स लगाया इसीलिए आर के जगह पर एक्स ले लिया, ठीक है, आर के जगह पर क्या ले लिया, एक्स। तो ये हो जाएगा ए आर का पावर, यहाँ एक्स माइनस वन, तो ये क्या हो जाएगा N minus X plus one और माइनस वन, तो ये वन वन कैंसिल हो गया और ये हो जाएगा ए आर का पावर एन माइनस एक्स, ठीक है। तो now product of, product of xth term, xth term from beginning and end, from beginning and end equals to A R का पावर x माइनस वन और ए आर का पावर एन माइनस एक्स, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर और आर का पावर x माइनस वन और प्लस एन माइनस एक्स, तो एक्स एक्स तो कैंसिल हो गया और ये हो गया ए स्क्वायर और आर का पावर एन माइनस वन। तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, ए इंटू ए आर का पावर एन माइनस वन। तो ये हो गया ए इंटू, इसको क्या टी एन लिख लेते हैं, और टी एन क्या था हमारा, एल था, ए इंटू एल, और ये क्या हुआ, ए हो गया तुम्हारा first term into last term. इसका मतलब क्या हो गया, ये एक्स टर्म शुरू से भी एंड से भी लिया, मतलब इक्वी डिस्टेंस फ्रॉम बिगनिंग और एंड हो गया, equidistance from beginning and product of terms equidistance from beginning and end. तो हम लोग लिख सकते हैं दस, दस product of, product of terms from beginning, x की जगह कोई भी डाल सकते हो, फर्स्ट सेकंड थर्ड कुछ भी डाल सकते हो, इसलिए डायरेक्ट लिख दें product of terms from beginning, from beginning and end, beginning and end equals to product of, product of first and last term, last term proved. ये हमारा प्रूफ हो गया, ठीक है, product of first and last term, ये था हमारा 16, ठीक है बच्चों, ये प्रोडक्ट ऑफ फर्स्ट और लास्ट टर्म हो गया। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। 16 में, 17 में देखो, ये हमारा 16 था, ये 17। Then show that A B C D in GP, ये दिया हुआ है तो हमको दिखाना है A B C D G P में। Solution गिवन, क्या गिवन है हमारा, A plus B X by A minus B X equals to B plus C X by B minus C X equals to C plus D X by C minus D X, और साथ में एक्स जीरो नहीं है, ठीक है। तो पहला दो टर्म लेते हैं, taking first and second term, taking, taking first and second term, पहला और दूसरा टर्म लेना है। तो A plus B X by A minus B X, B plus C X by B minus C X. Componendo dividendo apply करते हैं। कंपोनेंडो डिविडेंडो क्या होता है समझ लो।
कंपोनेंडो एंड डिवाइडेंडो। ये जो है रेशियो प्रोपोर्शन का, प्रोपोर्शन का एक्चुअली में ये एक प्रॉपर्टी है। क्या होता है कि if A by B equals to C by D हो तो इसी को हम लोग क्या लिख सकते हैं, A plus B by A minus B, C plus D by C minus D. ये हमारा कंपोनेंडो और डिवाइडेंडो है, ठीक है, ये हमारा कंपोनेंडो और डिवाइडेंडो है, है ना। तो A plus B X by A minus B X equals to B plus C X by B minus C X. तो इसमें अप्लाई करेंगे कंपोनेंडो डिविडेंडो, तो by applying componendo dividendo, applying componendo and dividendo, dividendo, तो शॉर्ट में लिख देते हैं यही, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, ए प्लस बी एक्स और plus A minus B X by A plus B X minus A minus B X equals to B plus C X plus B minus C X by B minus B plus C X और minus B minus C X, ठीक है। तो ऐसा, अच्छा यहाँ से देख सकते हो A plus B by A minus का उल्टा भी हो जाएगा, ए बाई बी वही आएगा, सॉल्व भी करोगे तो वही आ जाएगा। यहाँ से B X B X cancel हो गया, यहाँ से ए ए कैंसिल हो गया, यहाँ से C X C X cancel हो गया, यहाँ से बी बी कैंसिल हो गया। तो दिस इम्प्लाइज क्या हो गया तुम्हारा, A A two A by two B X equals to यहाँ से two B by two C X. तो यहाँ से ये कैंसिल, यहाँ से ये कैंसिल, ठीक है। तो और अगर चाहो तो यहाँ से एक्स एक्स भी कैंसिल हो जाएगा। तो हमारा क्या हो गया, this implies A by B equals to B by C number one, ठीक है। अब हम लोगों ने फर्स्ट और सेकेंड टर्म लिया था, अब हम लोग क्या करते हैं, सेकेंड और थर्ड टर्म लेते हैं। Taking, taking second and third term, second and third term, second और थर्ड टर्म हम लोग लेते हैं। सेकेंड क्या है, B plus C X, B plus C X by B minus C X equals to C plus D X by C plus D X by C minus D X. तो लगाओ componendo dividendo, applying componendo dividendo, applying componendo and dividendo, componendo और डिवाइडेंडो अप्लाई कर लेते हैं। तो क्या हो जाएगा, B plus C x plus B minus C x by B plus C x minus B minus C x और C plus D x plus C minus D x by C plus D x minus C minus D x. तो यहाँ से क्या हो रहा है हमारा C x C x cancel, यहाँ से बी बी कैंसिल, यहाँ से हमारा D x D x cancel, यहाँ से हमारा सी सी कैंसिल। तो ऊपर आ रहा है टू बी और two C x equal to two C और टू डी एक्स, तो टू टू भी कैंसिल और एक्स एक्स भी कैंसिल। तो क्या आया हमारा b by c equal to c by d, ये रहा नंबर टू। तो from one and two, from one and two, one और टू से देखो क्या आ रहा है, वन में बोला a by b equal to b by c, two में बोला b by c equal to c by d, तो एक्चुअली में हो गया a by b, b by c, c by d, ठीक है, a by b, b by c, c by d, तीनों क्या हो गया बराबर हो गया, ठीक है। तो इसी का ये जब ये बराबर हो गया तो this implies A B C D are in G P, तो ये हमारा GP में हो गया। GP में ये होता है ना, ये first term by second term, second term by third term, third term by fourth term, या इसको पलट दो या इसी को पलट दोगे तो सब हो जाएगा b by a equals to c by b equals to d by c, तो हो गया तुम्हारा A B C D are in G P. तो ये हमारा था क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एटीन क्या है कि if A and B are the roots of the this and C and D are the roots of the this where A B C D are in GP. तो चलो देखो यहाँ पर Solution क्या बोल रहा है, गिवन दिया हुआ है A B, A and B are the roots of roots of x square minus three x plus p equal to zero. तो सम ऑफ रूट्स, तो ए प्लस बी, तो माइनस बी बाई ए, तो यहाँ पर ए के जगह वन है, बी के जगह बी के जगह माइनस थ्री है ना, और सी के जगह पी है, तो माइनस बी बाई ए है ना, माइनस बी बाई ए होता था, याद है अल्फा बीटा अगर हमारा रूट होता है तो माइनस बी बाई ए होता है। तो ए के जगह अगर यहाँ पर देखा जाए तो ए के जगह वन है, बी के जगह माइनस थ्री है, सी के जगह पी है, ठीक है। तो यहाँ पर ए बी रूट दिया, A and B, A and B दिया, रूट दिया, ठीक है। तो एक्चुअली अल्फा बीटा है तो माइनस बी बाई ए होता है, तो माइनस बी क्या three minus three by one, तो माइनस बी बाई ए, तो माइनस बी के जगह तो ऑलरेडी माइनस थ्री है, तो माइनस थ्री बाई वन, तो इक्वल टू क्या हो गया थ्री। तो this implies A plus B जो है वो थ्री हो रहा है, इक्वेशन वन ले लेते हैं, ठीक है। अच्छा, और product of root A B C by A होता है, तो सी क्या है पी बाय वन, तो सी बाय ए हो गया, पी बाय वन, तो पी बाय वन तो पी ही हो गया, पी बाय वन क्या हो गया पी हो गया, ये नंबर टू, ये तो ऐसा हो गया। एंड एंड यहाँ लगा देते हैं, A B equals to A B equals to P by A B equals to P by, यहाँ से ए बी पी हो गया हमारा और ए प्लस बी थ्री हो गया हमारा, ठीक है। और फिर क्या बोल रहा है एंड गिवन, ये तो दिया हुआ था तुम्हारा, C and D also, C and D, C and D are roots of roots of x square minus twelve x plus q equals to zero. तो this implies sum of roots क्या हो जाएगा c plus d equals to minus b by a, तो b क्या b क्या है माइनस ट्वेल्व, तो minus minus plus twelve by one तो ट्वेल्व हो जाएगा, ये number three. And C D equals to C by A तो क्यू, ये हो गया। अच्छा, प्रूफ क्या करना है हमको, p plus q p minus q seven is to fifteen, और बोल रहा है कि A B C D G P है, ए बी सी डी क्या है तुम्हारा जी पी है, तो चलो ए बी सी डी को हमको क्या करना है, जी पी है तो ए बी सी डी को क्या कर लेना है, रिप्लेस करना है, खाली पी और क्यू को रखना है, तो ए बी सी डी को रिप्लेस करते हैं हम लोग। तो since since A B C D are in G P, ये जी पी में है, है ना, तो ए इक्वल टू तो ए हो जाएगा, कॉमन रेशियो आर मान लेते हैं, तो b equal to A R हो जाएगा क्योंकि सेकेंड टर्म है, तो b equal to A R हो जाएगा, c equal to A R square हो जाएगा, d equal to A R cube हो जाएगा। अब देखो तो फ्रॉम वन फ्रॉम वन क्या है हमारा a plus b equal to three, तो a प्लस बी के जगह A R equal to three, तो यहाँ से हो गया ए कॉमन ले लो, one plus R equal to three, ये है हमारा नंबर फाइव। और and C plus D, and C plus D equals to twelve, C plus D equals to twelve, तो सी क्या है हमारा ए आर स्क्वायर और डी क्या है तुम्हारा A R cube equals to twelve, ठीक है। तो यहाँ से क्या हो गया ए आर स्क्वायर कॉमन निकालो, one plus R equals to twelve, ये नंबर सिक्स हो रहा है, ये नंबर सिक्स हो रहा है। सिक्स को डिवाइड करो फाइव से, अब equation six, equation six divided by equation five we get, equation six को इक्वेशन फाइव से डिवाइड करो, क्या मिलने वाला है अपने को, देखो ध्यान से, A R square one plus R और A one plus R equal to twelve by three. तो यहाँ से A one plus R one plus R cancel, A A cancel, यहाँ से थ्री फोर जा ट्वेल्व। तो यहाँ से देखो आर स्क्वायर इक्वल टू क्या आ रहा है, आर स्क्वायर इक्वल टू क्या आ रहा है फोर। तो आर का वैल्यू देखा जाए तो प्लस माइनस टू है, आर का वैल्यू क्या हो गया प्लस माइनस टू, ठीक है। आर का वैल्यू आ रहा है प्लस माइनस टू, तो आर का वैल्यू एक बार प्लस टू लेके चलो, एक बार माइनस टू लेके चलो, बट अपने को क्या प्रूफ करना है सेवनटीन इस टू फिफ्टीन, तो पॉजिटिव से ही हमारा काम हो जाएगा, ठीक है। तो आर का वैल्यू हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, तो R to if R equal to two, तो देन फ्रॉम, अब हम लोग पी क्यू का वैल्यू निकालना है मेनली, तो पी क्यू का वैल्यू निकालना है हमको, ए बी हटाना है, तो आर का वैल्यू थ्री आ गया। तो देखो तो यहाँ पर हमारे पास क्या आ रहा है सी डी फ्रॉम थ्री और sorry two A B equal to P, तो from two A B equal to P है ना, ए इंटू बी क्या है हमारा पी, तो ए के जगह तो ए रख लेंगे, है ना, ए के जगह हम लोग क्या रखेंगे ए, और बी के जगह one plus R equal to क्या आ गया पी। अच्छा पहले आर निकल गया ना, तो आर तो हम तो फिर आर से पहले ना ए का भी वैल्यू निकाल ही लेते हैं आर, तो फ्रॉम टू नहीं लेते हैं और फ्रॉम हम लोग फाइव सिक्स में से कोई एक ले लेते हैं फाइव, फ्रॉम फाइव, तो फाइव में क्या है हमारा A one plus R equal to three, from five A one plus R equal to three, तो ए वन प्लस आर क्या है टू इक्वल टू थ्री, तो A equal to three by three cut के हो गया वन, तो ए का वैल्यू क्या हो गया वन, तो ए भी आ गया हमारे पास और आर भी आ गया हमारे पास, ठीक है। तो now from from two A B equal to P, A B equal to P, तो ए तो ए है, बी क्या है वन प्लस बी क्या है हमारा ए आर है ना, बी क्या है हमारा ए आर है, बी क्या है हमारा ए आर है ना, बी के जगह हम ए आर रखेंगे, बी हो गया A R equal to P, तो this implies P equal to A square R, तो पी क्या है वन का स्क्वायर और आर है टू, तो वन का स्क्वायर और टू, तो क्या हो गया टू, तो यहाँ से पी का वैल्यू जो आया टू आया, ठीक है, पी का वैल्यू कितना आ गया टू, ठीक है। और क्यू, अब क्यू का वैल्यू निकालेंगे फ्रॉम फोर, फोर में देखो तो क्या है हमारा फ्रॉम फोर, फोर में C D equal to Q, C D equal to Q, C D equal to Q है, तो सी के जगह ए आर, सी के जगह देखो तो ए आर क्यूब है शायद, ए आर स्क्वायर है, सी के जगह ए आर स्क्वायर है और डी के जगह ए आर क्यूब है, तो सी के जगह ए आर स्क्वायर, डी के जगह A R cube equal to Q, ठीक है, इक्वल टू क्यू, तो यहाँ से हो गया A square ए स्क्वायर आर का पावर दो और तीन पाँच क्यू, तो ए स्क्वायर हो गया हमारा वन का स्क्वायर और आर है दो का पाँच बराबर क्यू, तो दिस इम्प्लाइज क्यू का वैल्यू क्या हो गया, दो का पाँच हो गया बत्तीस गुना एक तो बत्तीस, तो क्यू का वैल्यू हो गया बत्तीस, तो नौ। अब हम लोगों को जो प्रूफ करना है, क्या प्रूफ करना है देखो तो P Q plus P by Q minus P, Q plus P, Q plus P is to Q minus P equals to Q plus P by Q minus P, तो क्यू बत्तीस और पी क्या है टू, और बत्तीस माइनस टू, तो ये हो गया हमारा चौंतीस बाई तीस, तो टू से कट जाएगा दोनों, सेवनटीन टू जा और फिफ्टीन टू जा, तो ये हो गया हमारा सेवनटीन बाई फिफ्टीन, और इसको लिखेंगे सेवनटीन इस टू फिफ्टीन, और यही अपने को क्या करना था, प्रूफ करना था। ठीक है, तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर एटीन। ठीक है बच्चों, क्वेश्चन नंबर एटीन। तो बच्चों आज हम लोगों ने ये पूरा का पूरा एक्सरसाइज 12A सॉल्व कर दिया। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों को आ, के साथ शेयर कर लें, और अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब भी कर लें। यहाँ पर आपको आपके बुक की सारी के सारे Solution अवेलेबल होने वाली है। ठीक है बच्चों, तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, good night, take care.